कहानी की सुरुआते काने बुड़े से होती है और ये तना हरामी काना होता है कि क्या बताऊं ये एक छोटे से जोपड़े में अपने 36 बच्चों के साथ रहता है जिसमें इसके बच्चों के बच्चे के बच्चे रहते हैं और कोई भी जिस मर्जी को पेल देता है किसी को गं तो घर की ओरते बिचारी क्या करेंगी अभी तक तुमने सोचा नहीं होगा कि ये बावली गेंड काना कैसे हुआ दरसल दोस्तों बच्पन में इसने बहुत मोज मारी है उसी मोज में इसकी आग चली जाती है और इसने पहले से हेल्थ इंसुरेंस करा रखा था जिससे इस अपने साथ एक दुनाली रखता है क्योंकि ये जानता था मेरे सोते ही मेरी लुगाई और मेरे बच्चे पैसे चुनाने की पूरी कोशिस करेंगे इसलिए ये बुड़्धा अपने एक एक पैसो को चुपा कर रखता था और जब से इसकी एक आंग फूटी है तब से इसने गर पर जारू पोचा लगाती है एक दिन वो अपनी बड़ी बेहन से पूछती है कि तुझे उस काम के कितने पैसे मिलते हैं तो बड़ी बेहन कहती है अपनी गुफा अपना दाम जैसे कि मुझे एक घंटे के 100 रुपे मिलते हैं बच टांगे खोलो और सीडे ले ले लो औ चोटी बेहन को बुरी लग जाती है वो सोशती है कि मैं उसकी जैसी कब बनूंगी और कब उतना पैसा कमा पाऊंगी काने का एक लोंडा चोरी करता है और साम तक उस समान को बेच कर 100 200 रुपे कमा लेता है और दूसरा बेटा भी चोर होता है जो और तो पूछो इमत नंब खुलवा दूंगा अभी घस्ती खाना एक चांटे में मुठ मार कर सो जाएगा ये सुनकर उसके बेटे को गुस्टा आ जाता है वो कहता है बुड़े में तेरे सारे पैसा चुरा लूंगा ये सुनकर काना बावला हो जाता है वो उसकी गेंट पर दोलात मार कर वहां से चलता था और उन्हें बार्य में घंटा पता भी नहीं चलता था और जब कांडे का नसर ठंदा होता था तो बूल जाता कि उस न​किस खाम के लिए पैसा को खच देते हैं, वहीं काने के घर में इतनी गरीबी होती है कि पैसों के लिए वो किसी भी काम को कर सकते थे, जबकि काने के पास बेशमार पैसा था, जो इन पैसों से अपने गंदी वाली यासी करता था, एक राच जब ये काना दारू पीकर सो रहा था, तो वो अपने सपनों में गेंड हो जाता है, साड़े मेरा पैसा किसना चुराया, गेंड में गोली तार दूँगा, तब ही उसे अपने एक लोंडे पर सक होता है, कि साड़े तू नहीं घस्ती खाने के लिए मेरे पैसा चुराया होंगे, दे दे मेरे पैसे दे गोली मार दूँगा, अबे मैंने कहा पर वहां पर तो काणे की घरेलु मार जगडों की फाइले फाइले रखी हुई थी पुलीस वाला कहता है साड़े काने क्या करके मानेगा तू हमेशा थाने में आ जाता है एक काम कर तू अपनी फैमिली को ही मार डाल साला खेली खतम हो जाएगा सान्ती तो मुलेगी हमें और अगले दिन जब काणे का छोटा लॉंडा मजए देकर घर आता है तो उसके दिमाग में बता नहीं किया आता है वो अपनी भाबी की पैंट उतारता है और भटा बट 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 करने लग जाता है यह सब करते हुए से काणा भी देख लेता है अब तेरी यू का कर रहा है और जब रात में सब सो जाते हैं तो वह अपनी दूसरी आंक से इधर उदर देखता है कि साला कोई जग तो नहीं रहा तो वह तुरंत जाकर अपने बेटे की बह घर से निकाल देगा यह सुनकर वो कहती है आओ ससुर्जी अब जित छोड़ो पेल तो सारी राज बहुत पिलवाएगी काने राजा के साथ तो फिर यह बुड़ा लेट्लिंग में उसका ढोल बजा देता है अगले दिन जब यह काना फुल सेट होकर घूम रहा था तब उस अब से इस बैट पर मेरी नई होने वाली लुगाई सोएगी यह सुन उसकी पुरानी बीबी को गुस्सा आ जाता है वो अपने बेटे को उठाती है रुप जा साड़े अभी मेरे लोंडे तेरी ऐसी तैसी करेंगे लेकिन कोई भी नहीं उठता क्योंकि यह साला काना पीछ जहां पर वो उससे साधी कर लेता है और साधी की खुशी में वो सबको पार्टी देने के लिए बेंसो की तदा ट्रक में बरकर रेस्टोरेंट ले जाता है जहां उसकी फैमली के लोग उसके खाने में जहर मिला देते हैं और कान उस खाने को बड़े मज़े से खा जाता है लेकिन थोड़ी देर में वो समझ जाता है कि उन सभी ने उसके खाने में जहर मिलाया है। इसलिए वो उन लोगों से कहता है कि मरने से पहले मैं पुलिस को इसके बारे में सब कुछ बता दूँगा कि तुम सभी ने मिलकर मेरे खाने में जहर मिलाया था। इसके बाद वो साइकल लेकर वहाँ से पुलिस थाने जाने लगता है जब किस चूतियों को थाने की बजाए हॉस्पिटल में जाना चाहिए था दरसल कान अपने आपको बचाने नहीं बलकि उन लोगों को मरवाने के लिए जा रहा था और दूर खड़ा होकर अपने परिवार को मरता हुआ देखने लगता है लेकिन इससे पहले वो आग पूरे घर में फैलती घर में सभी लोगों को आग के बारे में पता चल जाता है और वो लोग घर से बाहर निकल जाते हैं वहीं वो सभी लोग काने को एक पेड़ पर चड़ा हुआ देखते हैं तो वो लोग उस पर पत्तर फेक कर उसा जान से मानने की कोसिस करते हैं लेकिन उससे कुछ भी नहीं होता और वो वहाँ से भाग जाता है अगले दिन घर के सभी लोग अपने घर को ठीक करने की कोसिस करते हैं लेकिन वहीं दूसरी तरफ कान अपने घर को एक आदमी को बेश देता है ताकि इसकी फैमिली रोड पर भीक मांगने को मजबूर हो जाए अब इसका कुछ दिनों बाद वो आदमी जिसने काने के घर को खड़ीदा था वो अपनी फैमिली के साथ काने के घर आता है यहाँ पर इस दल्ले की फैमिली में भी 36 लोगों से जादा मेंबर थे जो की काने के घर में ही रहने आये थे वो आदमी काने की फैमली को घर खाली करने को बोलता है तो काने की लुगाई कहती है कैसे खाली करने हमारा कर रही है तो वो आदमी उसे प्रोपर्टी के पेपर दिखाता है तो काने की लुगाई कहती है तुमारी ऐसी की तैसी और वो सबी आपस में लड़ने लग जाते हैं अगले सीन में हम देखते हैं कि बुड़ा अपने घर के पैसों से एक कार लेता है वो सीधा उसे अपने घर में गुसेर देता है जिससे उसके घर की वाट लग जाती है लेकिन वो सारे मिलकर उस घर को गिरने से बचा लेते हैं और अब दोनों फैमिली उसी घर में रहने लगते हैं यहां पर काणा अपनी तीन दरजन फैमिली मेंबर और अपनी दो वीवियों के साथ रह रहा था और दूसरी तरब वो फैमिली जिसने इस घर को खड़ीदा था वो भी अपने जोइंट फैमिली को लेकर यहां पर आकर रहने लगता है लेकिन काना तो अभी भी नई सुदरने वाला वो अभी भी अपने घर के सभी लोगों परसा करता है और अपने पैसों को हाथ में लगे वो पलाश्टर में छुपा कर रखता है वो चाता है कि उस घर के सभी लोगों को मार कर यहां का राजा बन जाए जिसके लिए वो रात बर जाकर प्लैन बनाता है यह साला बुढ़ा काना कभी नई सुदरेगा और यहीं पर इस मुवी का एंड हो जाता है आई होप आपको मेरा एक्स्प्लैन जरूर पसंद आया होगा तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब वीडियो को लाइक और सेर जरूर कर देना अगर यह मुवी डाउनलोड करनी है तो हमारे टेलेग्राम के चैनल पर कर सकते हो